नमस्कार, स्वागत है आपका 7i News में और मैं हूं वैशाली। मेहनत और जज्बा हर मुश्किल को आसान बना देते हैं। दृढ़ इच्छा शक्ति और हौसला हर बाधा को पार कर कामयाबी के उजाले से जीवन को रोशन कर देते हैं। ये संदेश दिया है झारखंड के रांची में रहने वाली मुन्नावती ने। मुन्नावती उन सभी लोगों के लिए एक प्रेरणा है जो अपने दम पर सपनों को पूरा करना चाहते हैं और कामयाबी की उड़ान भरना चाहते हैं। आपको बता दें, मुन्नावती ने ईंट के भट्टे पर मजदूरी करते हुए संस्कृत में एमए किया है और इतना ही नहीं, उन्होंने एमए में गोल्ड मेडल जीतते हुए यूनिवर्सिटी टॉप भी किया है। आइए जानते हैं मुन्नावती के संघर्ष की कहानी। जीवन में मुश्किलों से पार होकर सफल होने के कई किस्से आप सभी ने सुने होंगे, लेकिन हम आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका संघर्ष दुनिया के लिए मिसाल बन गया है। जी हाँ, ये झारखंड रांची के डोलिंचा गांव में रहने वाली मुन्नावती की कहानी है। मुन्नावती भट्टे पर काम करने के अलावा अन्य कई जगहों पर मजदूरी करती थी। उन्होंने मजदूरी करते हुए संस्कृत में एमए किया है और साथ ही एमए में गोल्ड मेडल जीता है, यूनिवर्सिटी टॉप किया है। गरीबी और अभावों के बावजूद मुन्नावती ने सफलता की ऊंचाइयों को छुआ है। उन्होंने लगन और परिश्रम से अपने गरीब माता-पिता के अरमानों को परवान चढ़ाया और उनका नाम रोशन किया। मुन्नावती को संस्कृत में एमए करने के बाद राजकीय plus two high post graduate trained teacher नियुक्त किया गया है और साथ ही नगर विकास मंत्री ने उन्हें पोस्टिंग लेटर भी सौंपा है। इस मौके पर मुन्नावती ने बताया कि वो एक गरीब परिवार से ताल्लुक रखती हैं, इसलिए मजदूरी करना उनके लिए कोई अचरज भरा काम नहीं है। उन्होंने उन्नीस सौ अंठानवे में मैट्रिक की परीक्षा पास की, लेकिन परिवार की बदहाल आर्थिक स्थिति के चलते 2005 तक पढ़ाई लिखाई से पूरी तरह दूर रही। लेकिन उनकी पढ़ाई करने का और कुछ बनने का सपना हमेशा से दिल में था, इसलिए उन्होंने दोबारा पढ़ाई करने के लिए फिर से ईंट भट्टे पर काम करना शुरू कर दिया और इसके अलावा अन्य जगहों पर मजदूरी भी की। इसके बाद मुन्नावती ने करमचंद भगत कॉलेज में दाखिला लिया और संस्कृत की पढ़ाई शुरू कर दी और यही उनकी मेहनत का नतीजा है कि उन्होंने साल 2019 में यूनिवर्सिटी में टॉप किया है। साथ ही उन्हें एमए में गोल्ड मेडल भी मिला है और इन्हें सरकारी नौकरी भी मिल गई है, जिसमें वो पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेंड टीचर नियुक्त हुई हैं। अपनी कामयाबी पर मुन्नावती का कहना है कि जेएसएससी की पीजी ट्रेंड टीचर की नियुक्ति परीक्षा करने के बाद उन्हें ये मुकाम मिला है, जिसे वो सफलतापूर्वक शिक्षिका के रूप में अपने कर्तव्य को निभाना चाहती हैं। उनकी सालों की मेहनत और संघर्ष अब रंग लाया है, जिसे वो बेकार नहीं जाने देंगी। इसलिए वो बच्चों के भविष्य को बेहतर बनाने के लिए उन्हें शिक्षा देंगी, जिससे उन्हें पढ़ाई लिखाई में कोई मुश्किलें ना हो। 7i News के लिए फिरोजा खान की रिपोर्ट।